तो दोस्तों आज एक और पोर्टफोलियो को हम लोग रिव्यू करेंगे, जिनका ये पोर्टफोलियो, इनका नाम है रंजीत सर। इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट अभी तक किया है एक Lakh चार हज़ार का। करेंट पोर्टफोलियो का साइज़ एक Lakh सत्ताईस हज़ार का बन गया है। इनके पोर्टफोलियो के ऊपर इनको टोटल 21% का प्रॉफिट मिल रहा है एंड इन्होंने टोटल 15 कंपनीज में इन्वेस्टमेंट किया है। सबसे पहला कंपनी है एफएल इंडिया। तीन क्वांटिटीज़ इन्होंने बाई किया है 4500 के थोड़ा सा नीचे। काफ़ी अच्छे रिटर्न्स इनको मिल रहे हैं, तो इस कंपनी को ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। एंड आज तो एक्स डेट है एंड आज स्टॉक का प्राइस काफ़ी कम भी हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी एशियन पेंट, तीन क्वांटिटीज़ इन्होंने ऐड किया है, पाँच परसेंट का प्रॉफिट इनको मिल रहा है। नौ हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, तो इसको भी ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। उसके बाद है B P C L. B P C L में दस क्वांटिटीज़ आपने बाई किए हैं, चार हज़ार पाँच सौ का इन्वेस्टमेंट है। अभी तो आपको लॉस हो रहा है, बट uh, मेरे हिसाब से B P C L company अच्छी है एंड कंपनी का वैल्यूएशन भी काफ़ी सस्ता है। बट अगर आप देखोगे तो 2013 में आई थिंक कंपनी का जो सेल्स था वो 2.4 Lakh करोड़ के आसपास था एंड आज के दिन भी 2.3 Lakh करोड़ के आसपास है। तो लगभग आप कह सकते हो कि सात आठ सालों से कोई सेल्स ग्रोथ आपको नहीं देखने को मिलेगा। डिविडेंड इनकम के लिए अच्छी कंपनी है, बट मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएट करने के लिए बीपीसीएल को पोर्टफोलियो में ऐड नहीं करना चाहिए। एटलीस्ट मैंने तो खरीदा नहीं है, तो आप इसके बारे में सोच सकते हो, चाहो तो इससे आप एग्जिट हो सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी है कैम्स। इधर पे तीन क्वांटिटीज़ आपने ऐड किया है 3400 के लेवल पे। आपको अभी तो लॉस हो रहा है, बट अच्छा कंपनी है, लीडिंग कंपनी है, तो इस कंपनी को ज़रूर कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट है दीपक नाइट्राइट, चार क्वांटिटीज़ आपने बाई किया है, 8300 का इन्वेस्टमेंट है, 38% का प्रॉफिट्स भी आपको हो रहा है, तो डिफरेंट स्टॉक को भी आप ज़रूर कंटिन्यू कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। नेक्स्ट है हिंदुस्तान फूड्स, इधर पे अपनी छः क्वांटिटीज़ बाई किए हैं, बारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है। अभी तो आपको कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है, बट अच्छा कंपनी अभी तो आई थिंक अपर सर्किट भी लग रहा है, तो हिंदुस्तान फूड को कंटिन्यू किया जा सकता है। बट आपने क्या किया है, एक स्मॉल कैप कंपनी में एलोकेशन थोड़ा सा ज़्यादा दिया है, क्योंकि आपने पोर्टफोलियो में इन्वेस्टमेंट किया है एक Lakh का एंड उधर में से बारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट यानी कि बारह परसेंट का एलोकेशन हम लोग को हिंदुस्तान फूड में देखने को मिल रही है। तो आपने एक स्मॉल कैप कंपनी में एलोकेशन ज़्यादा दिया, तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि इस पोर्टफोलियो में आपको फ्लक्चुएशंस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। कंपनी ख़राब नहीं है, बट क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी है तो जब गिरावट होगी तो अच्छा खासा स्टॉक गिर भी सकता है एंड जब स्टॉक बढ़ेगा तो काफ़ी कम टाइम में काफ़ी ज़्यादा रिटर्न्स दे सकते हैं। तो आगे आने वाले टाइम में आपको फ्लक्चुएशंस के लिए रेडी रहना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी है आईआरसीटीसी, बहुत ही अच्छी कंपनी है। तीन क्वांटिटीज़ आपने बाई किए हैं, 103% का प्रॉफिट आपको मिल रहा है, पैसा डबल हो चुका है, तो इस स्टॉक को ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कीजिए। नेक्स्ट कंपनी देखने को मिलता है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, चार क्वांटिटीज़ आपने बाई किया है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा तो नहीं है एंड लगभग एक परसेंट डेढ़ परसेंट का एलोकेशन आपने किया है इस कंपनी में। 54% का बहुत ही शानदार प्रॉफिट आपको दे रहा है, बट एलोकेशन क्योंकि कम है तो प्रॉफिट्स भी कम हो गया है, बट अच्छा कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कीजिए।
उसके बाद नेक्स्ट कंपनी है इन्फोसिस, इधर पे 11 क्वांटिटीज़ आपने बाई किया है, चौदह हज़ार नौ सौ का इन्वेस्टमेंट है। ये काम आपने बहुत ही अच्छा किया है कि अच्छे कंपनी में अच्छा एलोकेशन आपने किया है, तो इस कंपनी को ज़रूर आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कीजिए। उसके बाद है मुथूट फाइनेंस, एक ही क्वांटिटी आपने बाई किया है एंड अभी तो कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है ज़्यादा। तो मुथूट फाइनेंस अच्छा कंपनी, अगर एलोकेशन इधर पे थोड़ा सा ज़्यादा होता यानी इधर पे अगर दस हज़ार की अप्रोक्सीमेटली इन्वेस्टमेंट होता तो मेरे हिसाब से आपका पोर्टफोलियो अच्छा रिटर्न आगे आने वाले टाइम में कमा के दे सकता था एंड वेल्थ जनरेट कर सकता था। उसके बाद है पॉलीकैब, दो क्वांटिटीज़ आपने बाई किए हैं, 29% का अच्छा रिटर्न मिल रहा है, बट अगेन एलोकेशन थोड़ा सा कम देखने को मिल रहा है, तो पॉलीकैब में भी चाहो तो एलोकेशन को थोड़ा सा बढ़ा सकते हो। नेक्स्ट कंपनी है राज रतन ग्लोबल वेयर एंड चार क्वांटिटीज़ आपने बाई किया है, पाँच हज़ार दो सौ का इन्वेस्टमेंट है, 67% का प्रॉफिट्स भी आपको मिल रहा है। इस कंपनी को मैंने कुछ टाइम पहले ही मेरे मेन चैनल पे कवर किया था। एक अच्छा कंपनी है एंड एक मल्टीबैगर स्टोरी बन सकता है इसका एंड छोटा कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, तो फ्लक्चुएशन ज़्यादा देखने को मिलेंगे, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना चाहिए। बट कंपनी अच्छा रिटर्न आगे आने वाले टाइम में प्रोवाइड कर सकता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग इनका बिजनेस है, तो आप चाहो तो इसको कंटिन्यू कर सकते हो। बट आपने एक 2000 करोड़ की कंपनी में निवेश किया है पाँच हज़ार दो सौ रुपये का एंड पॉलीकैब जो कि एक बीस तीस हज़ार करोड़ की कंपनी इधर पे एलोकेशन कम है, तो ये शो करता है कि आपने हाई रिस्क की कंपनी में ज़्यादा एलोकेशन किया है। एंड मुथूट फाइनेंस जो कि एक large cap and low risk company, इधर पे भी एक हज़ार चार सौ का इन्वेस्टमेंट है। तो आपका जो पोर्टफोलियो ओवरऑल वो थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की हम लोगों को लग रहा है। उसके बाद है रिलैक्सो, सात क्वांटिटीज़ अपने बाई किए हैं एंड आज के दिन तो रिलैक्सो ने बहुत बढ़िया रिटर्न दिया है एंड आई होप आपका रिटर्न भी बढ़ चुका होगा। आठ हज़ार का इन्वेस्टमेंट है तो ज़रूर इस कंपनी को आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कीजिए। उसके बाद है श्री जगदम्बा पॉली एंड इधर पे तीन क्वांटिटीज़ आपने ऐड किया है, तीन हज़ार एक सौ का इन्वेस्टमेंट है, ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। इस कंपनी के बारे में अभी तक हमने मेन चैनल पे या इस चैनल पे कभी भी डिस्कस नहीं किया है, तो सबसे पहले कंपनी के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे एंड उसके बाद जानेंगे कि इधर पे आपको क्या करना चाहिए। एंड उसके बाद जो लास्ट कंपनी है sport king and sport king में आपने निवेश किया है, एक ही क्वांटिटी आपने बाई किया है एंड 5.8% का प्रॉफिट्स भी हो रहा है। आज के दिन भी अपर सर्किट लगा है एंड कंटिन्यूसली अपर सर्किट भी लग रहा है, तो इसके बारे में भी हमने डिस्कस अभी तक नहीं किया है, तो इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो पहला company Shri Jagdamba polymers limited, company ने छः महीने के अंदर ही 125% का बहुत ज़्यादा अच्छा रिटर्न्स दिया है। हायर लेवल से अगर देखा जाए तो स्टॉक आपको 30% आई थिंक डाउन देखने को मिल जाएगा, 31%। तो आप कह सकते हो हाई लेवल से काफ़ी नीचे है। एक साल में स्टॉक ने दिया है लगभग 250% से भी ज़्यादा का रिटर्न्स।
उसके बाद अगर देखा जाए पाँच साल का चार्ट, तो पाँच साल में 2500% का रिटर्न्स कंपनी ने दिया है। तो पाँच साल के लिए काफ़ी अच्छा रिटर्न है, मल्टी बैगर रिटर्न है। मैक्स का चार्ट अगर देखा जाए तो मैक्स में भी काफ़ी अच्छा रिटर्न है, 38,000% का रिटर्न्स कंपनी ने दिया है। मल्टी बैगर स्टॉक है, बट अभी ये जो स्टॉक है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है बहुत ही कम टाइम के अंदर। एक ऐसा भी टाइम था, आप देख सकते हो 2018 से लेके 2020 तक दो सालों तक कंपनी ने कोई रिटर्न नहीं दिया था एंड छः परसेंट का नेगेटिव रिटर्न। तो जब कंसोलिडेशन होता है तो काफ़ी लंबा कंसोलिडेशन होता है एंड एक दो साल तक कंपनी कोई रिटर्न नहीं देता है, बट अभी स्टॉक काफ़ी जल्दी काफ़ी ज़्यादा बढ़ भी चुका है। कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात कर लेते तो अगेन देखने को मिलता है कि कंपनी का साइज़ काफ़ी छोटा है, हज़ार करोड़ की कंपनी है। तो अगेन आपका जो पोर्टफोलियो वो थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की होता हुआ नज़र आ रहा है क्योंकि आपने स्मॉल कैप कंपनीज में काफ़ी निवेश किया है। स्टॉक का पी रेशियो है twenty and R O C thirty seven percent काफ़ी इंप्रेसिव है, रिटर्न ऑन इक्विटी 36% है। कर्जा है 43 करोड़ का, तो कैश कंपनी में है 14 करोड़ का। तो कंपनी तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत ज़्यादा महंगे वैल्यूएशन पे ट्रेड हो रहा है, ऐसा भी नहीं देखने को मिल रहा है। अगर बात किया जाए यहाँ पे कंपनी के सेल्स ग्रोथ के बारे में तो अच्छा सेल्स ग्रोथ कंपनी का देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ अगर देखा जाए तो ये भी अच्छा देखने को मिल रहा है। स्टॉक का प्राइस सी ए तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। रिटर्न्स, रिटर्न ऑन इक्विटी भी काफ़ी अच्छे हम लोगों को देखने को मिलता है। तो उसके बाद लास्ट में अगर आप देखोगे शेयर होल्डिंग पैटर्न तो एफ ने थोड़ा सा स्टेक बाई किया है एंड डी एस के पास काफ़ी पहले से 4.6% का स्टेक है एंड बाकी पब्लिक के पास हम लोग को देखने को मिलती है। तो कंपनी काफ़ी इंटरेस्टिंग है बट कंपनी काफ़ी छोटा है, तो ये चीज़ भी पता होना चाहिए क्योंकि छोटा है तो जब गिरावट होगा तो अच्छा खासा गिरावट हो सकता है। जैसे कि अभी स्टॉक छोटा है तो 30% का गिरावट ऐसे हुआ जैसे कोई बात ही नहीं है। तो इसी वजह से काफ़ी फ्लक्चुएशंस आगे आने वाले टाइम में भी देखने को मिल सकता है। एंड इस कंपनी ने अगर पाँच साल में 400-500% का रिटर्न दिया होता तो अच्छा होता, क्योंकि स्टॉक काफ़ी जल्दी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। एंड ज़्यादातर रिटर्न अगर देखोगे पाँच साल में तो अच्छा रिटर्न है, बट ज़्यादातर रिटर्न्स कंपनी ने पिछले एक डेढ़ साल या कोरोना क्रैश के बाद ही दिया है। तो इसी वजह से दोस्तों कंपनी थोड़ा सा रिस्की यहाँ पे बन जाता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टॉक भाग चुका है। बट इस स्टॉक को चाहो तो आप कंटिन्यू कर सकते हो, काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिलता है, बट एलोकेशन कंट्रोल में रहना चाहिए। उसके बाद आपने एक और कंपनी में निवेश किया है, स्पोर्ट किंग इंडिया। एंड अभी तो टेक्सटाइल कंपनीज काफ़ी भाग रहे हैं तो ये स्टॉक भी भाग रहा है। पाँच दिनों से कंटिन्यूसली अपर सर्किट्स हम लोग को देखने को मिल रहा है। एक महीने में 78% का रिटर्न है, एक साल में स्टॉक ने 2600% का रिटर्न दिया है। तो रिटर्न स्टॉक ने काफ़ी कम टाइम में काफ़ी ज़्यादा दे दिया है एंड पाँच साल में स्टॉक ने 65,000% का रिटर्न दिया है। चार्ट आप देख सकते हो यहाँ पे किस तरीके से ऊपर जा रहा है एंड एकदम वर्टिकल तरीके से ऊपर जा रहा है 90 डिग्री एंगल से। तो जब गिरेगा तो अच्छा गिरावट भी देखने को मिल सकता है, जब गिरेगा तो लोअर सर्किट जब लगना स्टार्ट होगा तो निकलना स्टॉक से मुश्किल हो सकता है।
अगर कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो अगेन एक स्मॉल कैप कंपनी में आपने निवेश किया है, 2500 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। पी रेशियो है 14.6, आर ओ सी 23% है, कर्जा है 504 करोड़ एंड 42% का रिटर्न ऑन इक्विटी है। अभी साइज़ के हिसाब से हो सकता है कि कर्जा आपको बहुत ज़्यादा ना देखने को मिले, बट हम लोगों को ये भी पता होना चाहिए कि कंपनी का जो स्टॉक है वो एक साल के अंदर 2600% से बढ़ा है। मान लेते कि 2000% से ही बढ़ा है, यानी कि जो स्टॉक है वो 20 गुना हो चुका है एक साल के अंदर। एक साल पहले स्टॉक का प्राइस किधर पे हो सकता था, लगभग आप कह सकते हो कि 100 करोड़ हुआ करता था। एक साल पहले कंपनी का पूरा जो मार्केट कैप है वो 100 करोड़ हुआ करता था, तब भी जो कर्जा था वो 504 करोड़ था। तो कर्जा इस कंपनी में मेरे हिसाब से काफ़ी है, तो एक रिस्की कंपनी देखने को मिलता है ये भी। एंड अगर देखा जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न तो इधर पे अभी तक एफ आईज ने एंड डी एस ने कोई निवेश नहीं किया, प्रोमोटर से एंड पब्लिक है। ऑल द प्रोमोटर्स ने अपने स्टेक को इंक्रीज किया, बट फिर भी मेरे हिसाब से ये कंपनी काफ़ी रिस्की देखने को मिलता है। एक साल में 2600% का रिटर्न बहुत ज़्यादा रिटर्न्स होता है। तो दोस्तों आपके हिसाब से इस पोर्टफोलियो में कौन से स्टॉक्स को रखना चाहिए, कौन से स्टॉक्स को निकाल देना चाहिए, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। काफ़ी सारे जो लीडिंग कंपनीज़ है इनका मिसिंग देखने को मिलता है एंड काफ़ी सारे जो स्मॉल कैप कंपनीज़ है इन्होंने ऐड कर रखा है। आई थिंक इन्होंने ऐड किया है स्पोर्ट किंग को, देन ये जो कंपनी हमने देखा जगदम्बा, श्री जगदम्बा पॉलीमर, तो आई थिंक इन्होंने रिटर्न्स के लिए ही इन्वेस्टमेंट किया है। बट जब हम स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं ना, अपना खुद का पोर्टफोलियो बनाते हैं, तो सिर्फ रिटर्न के ऊपर ध्यान देना ज़रूरी नहीं है। हम लोगों को जो कंपनीज़ है, कंपनीज़ के फंडामेंटल्स है, कंपनी के बिजनेसेस क्या क्या है, उसके ऊपर भी ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसी वजह से सबसे पहले पोर्टफोलियो को स्ट्रॉन्ग बनाने की आप लोग कोशिश कीजिए एंड उसके बाद अगर आप अच्छी कंपनी में निवेश करोगे तो रिटर्न्स आपका ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा, लॉन्ग टर्म में आपका वेल्थ ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा। आपको क्या करना चाहिए, आपको सबसे पहले अच्छे वाले कंपनीज को चूज़ करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अभी तो बुल मार्केट चल रहा है तो सारी कंपनीज भाग रहे हैं, चाहे वो स्मॉल कैप्स हो, चाहे वो मिड कैप्स या लार्ज कैप्स हो, तो सारी कंपनीज इस टाइम में भाग रहे हैं। बट जब बेयर मार्केट आएगा तो यही कंपनीज होंगे जो कि सबसे पहले गिरेंगे एंड सबसे ज़्यादा गिरेंगे, जो स्मॉल कैप कंपनीज है। तो इसी वजह से हम लोग को ज़्यादातर केसेस में जो अच्छे लीडिंग कंपनीज है या इमर्जिंग कंपनीज है वहाँ पे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। जैसे कि इनके केस में हम लोगों को अप्रॉक्सीमेटली इनका जो टोटल पोर्टफोलियो है, टोटल जो इन्वेस्टेड अमाउंट है, उसका 20% का इन्वेस्टमेंट हम लोग को देखने को मिलता है स्मॉल कैप कंपनीज़ में एंड थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की वाला है। अगर आपको स्मॉल कैप कंपनीज़ में निवेश करना ही है, ऑल्दो मुझे आपका एज तो पता नहीं है, बट ये जो पोर्टफोलियो है ये थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की वाला पोर्टफोलियो है। आपने काफ़ी सारे अच्छे कंपनीज़ को चूज़ किया है, ज़्यादातर कंपनीज़ अच्छी है, जैसे कि एफ एल है, एशियन पेंट है, देन कैम्स है, दीपक नाइट्राइट है, देन हिंदुस्तान फूड अच्छा है बट थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की है।
आईआरसीटीसी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज अच्छा कंपनी है, इन्फोसिस, मुथूट फाइनेंस, पॉलीकैब, रिलैक्सो, तो ये कंपनीज काफ़ी अच्छे, तो अच्छे कंपनीज काफ़ी सारे आपके पोर्टफोलियो में। बट कुछ आपके पास Smallcaps है जो कि हाईली रिस्की कंपनीज है एंड जो कंपनीज ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो वहाँ पे आपने निवेश किया है। अगर आपको Smallcaps में निवेश करना ही है तो कुछ अच्छे कंपनीज को आप चूज़ कर सकते हो, लाइक प्रिंस पाइप एक स्मॉल कैप कंपनी है बट अच्छा कंपनी का फंडामेंटल्स है। रोजारी बायोटेक एक अच्छा कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है केमिकल सेक्टर से। उसके बाद गारवार टेक्निकल भी एक अच्छा कंपनी स्मॉल कैप है। तो ऐसे अच्छे वाले स्ट्रॉन्ग वाले Smallcaps को आप चूज़ कर सकते हो। अगर रिटर्न कमाने के चक्कर में जाओगे तो आगे आने वाले टाइम में जब मार्केट करेक्ट करेगा तो ये कंपनीज काफ़ी ब्लीड कर सकते हैं। एंड uh, जैसे कि स्पोर्ट किंग में अभी अपर सर्किट लग रहा है, बाद में जाके लोअर सर्किट भी जब लगना स्टार्ट होगा तो निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ऑर्डर एग्जीक्यूट तो करोगे या फिर ऑर्डर डालोगे बट एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो इसी वजह से आप अच्छे कंपनीज में, लीडिंग कंपनीज में निवेश कीजिए। जैसे कि आपके पोर्टफोलियो में बैंकिंग सेक्टर में से कोई कंपनी नहीं है, H D F C bank अच्छा ऑप्शन है। देन यहाँ पे आपके पास कोई जो एफ एम सी जी कंपनी है वो नहीं देखने को मिलता है, एच यू एल या मैरिको को आप चूज़ कर सकते हो। पेंट सेक्टर का एशियन पेंट है बहुत अच्छा है, पीडीलाइट को चाहो तो ऐड कर सकते हो। Then N B F C में से आपके पास मुथूट फाइनेंस है, ठीक है, बजाज फाइनेंस थोड़ा सा प्राइस ही हो सकता है आपके लिए, बट बजाज फाइनेंस भी अच्छा ऑप्शन है। देन फार्मा सेक्टर मिसिंग है, डिविज लैब या लॉरस लैब्स को आप ऐड कर सकते हो। डीमार्ट एक अच्छा कंपनी है, ज्वेलरी का टाइटन एक अच्छा कंपनी है। एंड uh, अगर आप लीडिंग कंपनीज में निवेश कर करना चाहते हो या स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो इस पोर्टफोलियो को तो एस्ट्रल जैसे कंपनीज पर आप निवेश कर सकते हो। H D F C life या H D F C A M C, Jubilant food, इन कंपनीज में आप निवेश करने की कोशिश कीजिए। तो ये पोर्टफोलियो एक्चुअली में एक पोर्टफोलियो बनेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा एंड लॉन्ग टर्म में आपको बहुत अच्छा वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है। तो दोस्तों चलिए अभी देख लेते हैं कि ये जो पोर्टफोलियो है ये कितना वेल्थ क्रिएट कर सकता है। जैसे कि अभी इनका करंट पोर्टफोलियो का साइज है one lakh twenty seven thousand rupees and जो चेंजेस मैंने बताया अगर वो करते हैं, अच्छी कंपनीज में निवेश करते हैं या लीडिंग कंपनीज में निवेश करते, सब रिटर्न के चक्कर में नहीं, अच्छे कंपनीज में यहाँ पे निवेश करते हैं, स्ट्रॉन्ग बनाते हैं अपने पोर्टफोलियो को, तो ये पोर्टफोलियो अच्छा वेल्थ क्रिएट कर सकता है। जैसे कि अगर इनके जगह मैं होता तो सबसे पहले बी पी सी एल को निकाल देता, कोई अच्छे एंड कोई कंपाउंडिंग कंपनी को मैं ऐड करता। तो अगर मान लेते कि इस पोर्टफोलियो के ऊपर ये 18% का रिटर्न कमा पाते हैं एंड 10 साल तक अगर कंटिन्यू करते तो इनका पोर्टफोलियो का साइज बनेगा 6.6 लाख रुपीज़। अगर ये 15 इयर्स तक कंटिन्यू करते इस पोर्टफोलियो को तो ये जो 1,27,000 का पोर्टफोलियो इसका वैल्यू बन जाएगा 15 लाख रुपए। एंड अगर 15 साल की जगह 20 इयर्स ये कंटिन्यू करते इस पोर्टफोलियो को तो देख लेते तो 20 इयर्स में ये जो पोर्टफोलियो का साइज़ है 34 लाख का बन के आ रहा है। तो इतना वेल्थ बनाया जा सकता है अगर अच्छे कंपनी में निवेश करते। हमने एक बहुत ही रियलिस्टिक परसेंटेज लिया है एंड वो था 18% का। तो 18% का अगर एवरेज रिटर्न इनको मिलता है हर साल तो 20 इयर्स के बाद ये जो 1,27,000 का पोर्टफोलियो है ये 34 लाख का बन जाएगा। एंड अगर 25 इयर्स कर देते हैं तो और भी बहुत बड़ा इनका जो वेल्थ है वो क्रिएट हो जाएगा एंड सेवेंटी नाइन Lakh का वेल्थ इनका क्रिएट हो जाएगा। एंड लास्ट में अगर थर्टी इयर्स कर देते तो वन पॉइंट एट करोड़ का वेल्थ क्रिएट किया जा सकता है आफ्टर थर्टी इयर्स अगर कंसिस्टेंसी इनका पोर्टफोलियो में मेंटेन रहता है, अगर 18 परसेंट का रिटर्न हर साल इनको मिलता है। एंड ये जो 18 परसेंट का रिटर्न लिया काफ़ी रियलिस्टिक इसी वजह से, क्योंकि अभी बुल मार्केट है तो 18 परसेंट रिटर्न कमाना अपने पोर्टफोलियो के ऊपर कोई बड़ी बात नहीं है। हमने अगस्त के महीने में जो लाइव पोर्टफोलियो उसको स्टार्ट किया था इसी चैनल पे, एंड I think अभी 12 या 15 परसेंट का, मैं भूल गया हूँ थोड़ा, तो उतना रिटर्न मिल रहा है। I think बारह परसेंट का रिटर्न दो महीने के अंदर हम लोग को मिल रहा है। तो 18 परसेंट का रिटर्न बुल मार्केट के कम में कमाना बड़ी बात नहीं है, बट हम एक एवरेज रिटर्न ले रहे हैं bull market plus bear market, क्योंकि थर्टी ईयर्स में हम लोग को काफ़ी सारे बेयर मार्केट्स भी देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये था इनका पोर्टफोलियो एंड मैं आपसे कहना चाहूँगा जिनका ये पोर्टफोलियो कि आप चाहो तो मेरा मैंने जो लाइव पोर्टफोलियो क्रिएट किया है इसी चैनल पे उसको आप फॉलो कर सकते हो, उन कंपनीज को चाहो तो आप ऐड करने के बारे में सोच सकते हो। डिसीजन आपका होना चाहिए, बट मैं सजेस्ट कर सकता हूँ, जो करना था वो मैंने आपको किया एंड उसके बाद कुछ चेंजेस आप कर सकते हो। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। वीडियो दोस्तों अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना, तो ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस आप लोग को डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। नीचे दोस्तों Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो एंड अगर कुछ एक्स्ट्रा पाना है तो you can join us as a member. तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।